हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टैंडर्ड फिफ्थ का problem set 17 देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। Write the proper number in the box. First question दिया है one upon two equal to denominator दिया हुआ है नीचे ट्वेंटी और हमें क्या निकालना है बच्चों, न्यूमरेटर निकालना है। अभी हमें इक्विवेलेंट fractions बनाना है। इक्विवेलेंट fractions बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है बच्चों, दोनों को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना है। लेकिन सेम नंबर्स बनाते हुए यहाँ पे हमें ऑलरेडी डिनोमिनेटर कितना दिया हुआ है ट्वेंटी, हमें डिनोमिनेटर ट्वेंटी बनाना है, इसलिए हमने टू को टेन से मल्टीप्लाई किया और वन को भी हमने टेन से मल्टीप्लाई किया, तो हमें आंसर क्या मिल जाएगा बच्चों, टेन अपॉन ट्वेंटी। ट्वेंटी तो ऑलरेडी दिया हुआ था, तो हमारा आंसर क्या आया, यहाँ पे हम लिखेंगे टेन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो ध्यान से देखना है बच्चों, थ्री अपॉन फोर दिया हुआ है equal to fifteen upon dash, यानी डिनोमिनेटर की वैल्यू हमें निकालनी है। तो हम कैसे निकालेंगे, देखो ध्यान से देखना है। थ्री मल्टीप्लाई बाय करना है और फोर मल्टीप्लाई बाय करना है। थ्री नंबर को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करना है ताकि हमें न्यूमरेटर कितना मिल जाए, फिफ्टीन। इसलिए मैंने थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई किया और फोर को भी फाइव से मल्टीप्लाई किया, क्योंकि हम इक्विवेलेंट Fraction देख रहे हैं तो दोनों ये दोनों नंबर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इसलिए हमें आंसर मिल गया थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन अपॉन फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, यानी यहाँ पे आंसर हम लिखेंगे ट्वेंटी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, nine upon eleven equal to eighteen upon dash. यहाँ पे देखो नाइन को मल्टीप्लाई करना है और इलेवन को भी सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना है ताकि हमें यहाँ पे न्यूमरेटर कितना मिल जाए, एटीन मिल जाए। एटीन मिलने के लिए हमें क्या करना है, नाइन को मैंने टू से मल्टीप्लाई किया, फिर इलेवन को भी मैंने टू से ही मल्टीप्लाई किया, क्योंकि हम इक्विवेलेंट fractions देख रहे हैं तो इक्विवेलेंट fractions करने के लिए सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना है, इसलिए nine multiply by two equal to eighteen, eleven multiply by two equal to twenty two. यहाँ पे आंसर आया हमारा ट्वेंटी टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ten upon forty equal to, यहाँ पे एट आया है, यहाँ पे डैश दिया है, यानी न्यूमरेटर की वैल्यू हमें निकालनी है। देखो ध्यान से देखना है बच्चों, टेन अपॉन फोर्टी दिया हुआ है इक्वल टू हमें डिनोमिनेटर एट आना चाहिए। एट डिनोमिनेटर आने के लिए हमें ये जो फोर्टी नंबर है, ये फोर्टी नंबर को मैंने यदि फाइव से डिवाइड किया तो मुझे एट मिल जाएगा। फोर्टी को यदि मैं फाइव से डिवाइड कर रही हूँ तो मुझे टेन को भी फाइव नंबर से ही डिवाइड करना होगा, सेम नंबर से डिवाइड करना है। टेन को मैंने फाइव से डिवाइड किया तो मुझे मिल जाएगा आप यहाँ पे आंसर टू। फोर्टी को फाइव से डिवाइड किया तो मिल गया आंसर एट, यानी यहाँ पे हमारा आंसर मिल गया हमें टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, Fourteen upon twenty six equal to, यहाँ पे डिनोमिनेटर थर्टीन मिल गया, ऊपर हमें न्यूमरेटर में डैश दी हुई है। देखो सॉल्व करते हैं, fourteen upon twenty six equal to हमें डिनोमिनेटर दिया हुआ है ऑलरेडी थर्टीन, यानी ट्वेंटी सिक्स को मुझे टू से डिवाइड करना होगा ताकि मुझे डिनोमिनेटर थर्टीन मिल गया। इसको टू से डिवाइड किया तो ऊपर वाले जो न्यूमरेटर था उसको भी हम टू से ही डिवाइड करेंगे, यानी फोर्टीन को टू से डिवाइड किया तो आंसर मिल गया सेवन, यानी fourteen upon twenty six equal to answer क्या मिल गया यहाँ पे हमें seven upon thirteen. Next example देखते हैं, यहाँ पे बॉक्स दिया हुआ है यानी डैश दी हुई है, यहाँ पे थ्री है इक्वल टू फोर अपॉन सिक्स। देखो ध्यान से देखना है बच्चों क्या करना है। देखो यहाँ पे थ्री ऑलरेडी डिनोमिनेटर में दिया हुआ है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे सिक्स है। अभी सिक्स नंबर को कौन से नंबर से डिवाइड किया तो मुझे थ्री मिल जाएगा। सिक्स को मैंने यदि टू से डिवाइड किया तो मुझे थ्री मिल गया। फिर इसलिए मुझे फोर को भी किससे डिवाइड करना होगा, टू से, यानी फोर को टू से डिवाइड किया तो मुझे आंसर मिल गया टू, यानी यहाँ पे राइट डाउन करेंगे टू। नेक्स्ट देखना है वन अपॉन, यहाँ पे डिनोमिनेटर निकालना है इक्वल टू फोर अपॉन ट्वेंटी, यानी वन दिया है यहाँ पे निकालना है डिनोमिनेटर, यहाँ पे फोर दिया हुआ है और यहाँ पे ट्वेंटी दिया है, यानी वन नंबर को यदि मैंने मल्टीप्लाई किया फोर से तो मुझे वन फोर ज़ा फोर मिल गए। यहाँ पे कौन से नंबर से मल्टीप्लाई किया फोर को ताकि मुझे मिल जाए डिनोमिनेटर ट्वेंटी, तो यहाँ पे मिल गया फाइव, फाइव फोर ज़ा कितने मिल गए ट्वेंटी, यानी यहाँ पे आंसर आ गया हमारा फाइव। देखो वन मल्टीप्लाई बाय फोर किया तो फोर हो गया, फाइव मल्टीप्लाई बाय फोर किया तो ट्वेंटी मिल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, यहाँ पे बॉक्स दिया हुआ है, नीचे दिया हुआ है डिनोमिनेटर फाइव इक्वल टू, यहाँ पे टेन ऑलरेडी दिया हुआ है, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव। ये ट्वेंटी फाइव जो नंबर है इसको यदि मैंने फाइव से डिवाइड किया तो मुझे फाइव मिल जाएगा। यहाँ पे इसको मैंने फाइव से डिवाइड किया, इसलिए ऊपर वाले जो न्यूमरेटर है इसको भी मैंने फाइव से ही डिवाइड करना चाहिए, इसलिए टेन को फाइव से डिवाइड किया तो यहाँ पे आंसर कितना मिल गया टू, यानी टू अपॉन फाइव, यानी टू फाइव ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, देखो find an equivalent fraction with denominator 18 for each of the following fractions. अभी ये, ये जो हर एक नंबर दिए हुए हैं, fractions दिए हुए हैं, इसके डिनोमिनेटर हमें कितने बनाने हैं, 18 बनाने हैं। अभी एक एक एग्जांपल देखते हैं हम। वन अपॉन टू दिया हुआ है, one upon two equal to, यहाँ पे मुझे डिनोमिनेटर कितना आना चाहिए, 18 आना चाहिए। 18 डिनोमिनेटर आने के लिए टू को मुझे कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करना होगा, टू नाइन ज़ा, यदि मैंने टू को नाइन से मल्टीप्लाई किया तो वन को भी मुझे नाइन से ही मल्टीप्लाई करना होगा। One multiply by nine nine, two nine ज़ा एटीन। नेक्स्ट देखते हैं सेकंड एग्जाम्पल, टू अपॉन थ्री। अभी डिनोमिनेटर कितना चाहिए मुझे? एटीन। डिनोमिनेटर एटीन आने के लिए मुझे थ्री को सिक्स से मल्टीप्लाई करना होगा, थ्री सिक्स ज़ा एटीन। यदि डिनोमिनेटर को सिक्स से मल्टीप्लाई किया तो न्यूमरेटर को भी सिक्स से ही मल्टीप्लाई करना होगा, टू सिक्स ज़ा बन गए ट्वेल्व। नेक्स्ट देखते हैं थर्ड, फोर अपॉन सिक्स। डिनोमिनेटर कितना चाहिए हमें? एटीन चाहिए। एटीन डिनोमिनेटर आने के लिए सिक्स को मल्टीप्लाई करना होगा थ्री से, फोर को भी मल्टीप्लाई करना होगा थ्री से, क्योंकि हम इक्विवेलेंट fractions निकाल रहे हैं। फोर थ्री ज़ा कितने बन गए? ट्वेल्व। नेक्स्ट देखते हैं टू अपॉन नाइन। हमें डिनोमिनेटर कितना चाहिए? एटीन चाहिए। एटीन डिनोमिनेटर होने के लिए नाइन को मल्टीप्लाई करना होगा टू से। यदि नाइन को टू से मल्टीप्लाई किया तो टू को भी टू से ही मल्टीप्लाई करना होगा। टू टू ज़ा कितने बन गए? Four. Next example seven upon nine. Denominator चाहिए हमें एटीन। एटीन डिनोमिनेटर आने के लिए हमें नाइन को मल्टीप्लाई करना होगा टू से और सेवन को भी मल्टीप्लाई करना होगा टू से। सेवन टू ज़ा कितने बन गए बच्चों? फोर्टीन बन गए। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं फाइव अपॉन थ्री। हमें डिनोमिनेटर चाहिए था एटीन। एटीन डिनोमिनेटर आने के लिए थ्री को मल्टीप्लाई किया सिक्स से, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, इसलिए फाइव को भी मल्टीप्लाई करना होगा सिक्स से। फाइव सिक्स ज़ा कितने हो गए बच्चों? थर्टी हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, find and equivalent fractions with denominator five. अभी डिनोमिनेटर फाइव आना चाहिए for each of the following fractions. देखो फर्स्ट एग्जांपल देखते हैं, सिक्स अपॉन फिफ्टीन। यहाँ पे हमें डिनोमिनेटर आना चाहिए फाइव, इसलिए अभी ये जो फिफ्टीन नंबर है, ये फिफ्टीन नंबर को मुझे डिवाइड करना होगा थ्री से। यदि मैंने फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड किया तो मुझे डिनोमिनेटर मिल जाएगा फाइव, इसलिए सिक्स को भी डिवाइड करना होगा थ्री से, क्योंकि यदि न्यूमरेटर को सेम नंबर से डिवाइड किया तो डिनोमिनेटर को भी सेम नंबर से डिवाइड करना होगा, इसलिए सिक्स को थ्री से डिवाइड किया, थ्री टू ज़ा सिक्स होते हैं, यानी यहाँ पे आंसर मिल गया टू अपॉन फाइव। नेक्स्ट देखते हैं सेकंड, टेन अपॉन ट्वेंटी फाइव। देखो ध्यान से देखना है बच्चों, हमें डिनोमिनेटर क्या बनाना है? फाइव बनाना है। फाइव डिनोमिनेटर बनाने के लिए ट्वेंटी फाइव को मुझे फाइव से डिवाइड करना होगा, तब मेरा डिनोमिनेटर फाइव बन जाएगा। डिनोमिनेटर को मैंने फाइव से डिवाइड किया है, इसलिए मुझे न्यूमरेटर को भी फाइव से डिवाइड करना होगा। टेन को यदि मैंने फाइव से डिवाइड किया तो यहाँ पे मिल गया two, two upon five. Third example देखते हैं, ट्वेल्व अपॉन थर्टी। अभी यहाँ पे हमें डिनोमिनेटर चाहिए फाइव, फाइव डिनोमिनेटर होने के लिए थर्टी नंबर को हमें कौन से नंबर से डिवाइड करना होगा बच्चों? सिक्स नंबर से। थर्टी को मैंने सिक्स से डिवाइड किया तो सिक्स फाइव जा थर्टी बन जाते हैं, इसलिए मुझे ट्वेल्व को भी सिक्स से डिवाइड करना होगा ताकि मुझे यहाँ पे आंसर मिल गया टू अपॉन फाइव।
नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं सिक्स अपॉन टेन। अभी डिनोमीटर कितना चाहिए हमें, फाइव चाहिए। डिनोमीटर फाइव होने के लिए टेन को मुझे डिवाइड करना होगा टू से, टू फाइव ज़ा टेन होते हैं। टेन को मैंने टू से डिवाइड किया, इसलिए सिक्स को भी कौन से नंबर से डिवाइड करना होगा, टू से। टू थ्री ज़ा सिक्स, यानी three upon five. Next example देखते हैं twenty one upon thirty five. यहाँ पे हमें डिनोमीटर क्या चाहिए बच्चों, फाइव। फाइव डिनोमीटर होने के लिए थर्टी फाइव को मुझे डिवाइड करना होगा सेवन से। यदि मैंने थर्टी फाइव को सेवन से डिवाइड किया तो ट्वेंटी वन को भी मुझे सेवन से ही डिवाइड करना होगा। ट्वेंटी वन को यदि मैंने सेवन से डिवाइड किया तो थ्री सेवन थ्री ज़ा बन जाते हैं ट्वेंटी वन, यानी आंसर मिल गया हमें three upon five. Next question देखते हैं बच्चों, ध्यान से देखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, question number four. From the fractions given below pair of and equivalent fractions. हमें इक्विवेलेंट fractions की पेयर बनानी है। देखो ध्यान से देखना है पेयर कैसे बनाते हैं। पेयर बनाने के लिए हमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों नंबर को हमें सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना होता है। देखो अभी टू अपॉन थ्री नंबर दिया हुआ है, टू अपॉन थ्री की हमें इक्विवेलेंट पेयर, पेयर देखनी है या हमें इक्विवेलेंट fractions देखना है। टू अपॉन थ्री लिया हमने, टू अपॉन थ्री के हमें इक्विवेलेंट fractions देखने के लिए देखो टू के टेबल में फाइव नहीं आता, ये भी नहीं आता, ये भी फाइव है, ये भी नहीं आता, सेवन भी टू के टेबल में नहीं आता, फोर्टीन आता है, फिफ्टीन आता नहीं, एटीन आता है और टेन भी आता है। अब ये तीनों में से हम ढूंढेंगे कि उसका इक्विवेलेंट fractions कौन सा है। अभी टू को सेवन से मल्टीप्लाई किया तो फोर्टीन मिलता है, लेकिन यहाँ पे थ्री को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई किया, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, इसलिए ये पेयर नहीं हो सकती। अभी यहाँ पे देखो टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, यानी यहाँ पे क्या नंबर मिल गया हमें एटीन अपॉन ट्वेंटी सेवन, क्योंकि टू नाइन ज़ा एटीन और थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, यानी सेम नंबर से मल्टीप्लाई किया हमने तभी हमें आंसर मिला एटीन अपॉन ट्वेंटी सेवन, यानी इसकी ये इक्विवेलेंट पेयर हो गई या इक्विवेलेंट Fraction बन गया। अभी नेक्स्ट देखते हैं फाइव अपॉन सेवन। अभी फाइव अपॉन सेवन है, फाइव अपॉन सेवन की हमें इक्विवेलेंट पेयर देखनी है। देखो ध्यान से देखना है बच्चों, हमें इक्विवेलेंट fractions देखने के लिए क्या करना ढूंढना पड़ता है कि उसका उसी नंबर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई यदि हम करते हैं दोनों नंबर को, तो हमें उसकी क्या मिलनी चाहिए, इक्विवेलेंट fractions मिलनी चाहिए या इक्विवेलेंट पेयर मिलनी चाहिए। देखो अभी ध्यान से देखना है, फाइव के टेबल में फाइव आता है लेकिन सेवन के टेबल में इलेवन नहीं आता, फाइव के टेबल में सेवन नहीं आता, फाइव के टेबल में फोर्टीन नहीं आता, फाइव के टेबल में फिफ्टीन आता है लेकिन सेवन के टेबल में थर्टी थ्री नहीं आता। यहाँ पे देखो फाइव के टेबल में टेन आता है और सेवन के टेबल में फोर्टीन आता है, यानी फाइव टू ज़ा टेन और सेवन टू ज़ा फोर्टीन, यानी ये हो गई इसकी equivalent pair. Five multiply by two किया तो टेन और सेवन मल्टीप्लाई बाय टू किया तो फोर्टीन, यानी ये हो गई इसकी इक्विवेलेंट पेयर। नेक्स्ट देखते हैं, देखो ध्यान से देखना है बच्चों, फाइव अपॉन इलेवन, इलेवन था, इसकी इक्विवेलेंट हमें पेयर देखनी है या इक्विवेलेंट Fraction देखना है। देखो ध्यान से देखना है, यहाँ पे फिफ्टीन अपॉन थर्टी थ्री है, देखो इलेवन के टेबल में थर्टी थ्री आता है और फाइव के टेबल में फिफ्टीन आता है। सेम नंबर से मल्टीप्लाई किया, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री, यानी मिल गई उसकी इक्विवेलेंट पेयर। नेक्स्ट देखते हैं सेवन अपॉन नाइन, ध्यान से देखना है बच्चों, देखो सेवन को टू से मल्टीप्लाई किया तो फोर्टीन, नाइन को टू से मल्टीप्लाई किया तो एटीन, यानी इसकी इक्विवेलेंट पेयर हो गई fourteen upon eighteen, seven to ज़ा फोर्टीन, नाइन टू ज़ा एटीन। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं अभी बच्चों, देखो one two three four five six seven eight pair थी, यानी हर एक की हमें इक्विवेलेंट पेयर मिल गई। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं बच्चों, question number five, find two equivalent fractions for each of the following fraction. देखो एकदम सिंपल क्वेश्चन है बच्चों, हमें इक्विवेलेंट fractions बनाना है। इक्विवेलेंट fractions बनाने के लिए हमें सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना होता है, यानी सेवन अपॉन नाइन दिया हुआ था, इसलिए सेवन को मैंने यदि टू से मल्टीप्लाई किया और नाइन को भी टू से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे मिल गया फोर्टीन अपॉन एटीन, एक पेयर बन गई। फिर से सेवन अपॉन नाइन लिखते हैं, थ्री से मल्टीप्लाई किया, यहाँ पे भी थ्री से मल्टीप्लाई किया, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। दो इक्विवेलेंट पेयर इक्विवेलेंट fractions बनाने के लिए बोले थे, हमने दो इक्विवेलेंट fractions ऑलरेडी लिख दिए। अभी अभी यहाँ पे भी देखो फोर अपॉन फाइव दिया हुआ था, इसकी इक्विवेलेंट Fraction लिखने है, इसलिए फोर को मल्टीप्लाई किया टू से, फाइव को भी मल्टीप्लाई किया टू से, तो फोर टू ज़ा एट, फाइव टू ज़ा टेन। फिर से लिखते हैं फोर अपॉन फाइव, फोर को मल्टीप्लाई करते हैं थ्री से, फाइव को मल्टीप्लाई करते हैं थ्री से, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, दोनों इक्विवेलेंट fractions हो गए। यहाँ पे three multiply by two, eleven multiply by two, same number से मल्टीप्लाई किया, इक्विवेलेंट fractions बनाने के लिए सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना होता है। थ्री टू ज़ा सिक्स, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू। यहाँ पे three multiply by three, eleven multiply by three, three three ज़ा नाइन, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री।
आज हमने problem set 17 देखा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है बच्चों। Thanks for watching this video.